कुछ समय पहले मैंने आपको एक स्क्रीनर दिया था वीकली वॉल्यूम Breakout पर, तो अगर आप उस स्क्रीनर को रन करते तो ये स्टॉक आपके पास आ जाता। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन काफ़ी बेहतरीन Breakout देखने को मिला है और अगर स्टॉक Breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास HIKAL का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो आइए सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करते हैं। एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन, अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जब भी प्राइस इस ट्रेंड लाइन को टच करता था, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, वहीं से हमें एक फॉल देखने को मिलता था। जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस करेंगे मल्टीपल टाइम्स हमें सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिलता था। बट आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि आज के दिन हमें इसका एक Breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है ट्रेंड लाइन का Breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस Breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 335 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है two ninety five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की, हमारा फर्स्ट टारगेट है 360 का, सेकंड टारगेट है 380 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 400 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है WHIRLPOOL का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। एक सिंपल सा पोल एंड फ्लैग पैटर्न। तो जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक Breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का Breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस Breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1530 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे सपोर्ट की तो ये होगा 1400 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पे, support I mean to say SL.
अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 1585 का, सेकेंड टारगेट है हमारे पास 1625 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 1660 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है TRIVENI इंजीनियरिंग का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से छोटे से चैनल में ट्रेड कर रहा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है चैनल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। कुछ समय पहले मैंने आपको एक स्क्रीनर दिया था वीकली वॉल्यूम breakout पर, तो अगर आप उस स्क्रीनर को रन करते तो ये स्टॉक आपके पास आ जाता। एक बात ध्यान रखिएगा, आपके पास स्क्रीनर कोई भी हो लेकिन अगर आप उसका यूज़ नहीं करेंगे तो उसका कोई भी बेनिफिट नहीं होने वाला है। तो दो तीन दिन पहले ही मैंने वो वीडियो बनाया था एंड प्रॉपर मैंने आपको स्क्रीनर भी दिया था, तो उसको यूज करिएगा, देन डेफिनेटली वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग में। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 365 के अगर ऊपर जाता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है थ्री ट्वेंटी रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 395 का, सेकंड टारगेट है 415 का एंड इसके बाद ये स्टॉक जो है अपने ऑल टाइम हाई के पास चला जाएगा। तो स्टॉक जो है काफ़ी क्लोज ट्रेड कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई के पास, तो ऐसे स्टॉक पर नज़र बना के रखिएगा क्योंकि ऐसे स्टॉक ही प्रीवियस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करके नया ऑल टाइम हाई बनाता है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है जियो फाइनेंशियल का। काफ़ी पहले हमने इसके बारे में डिस्कशन किया था और हमने यहाँ पर डिस्कस किया था अराउंड 250 के आसपास, आप जाके ये वीडियो देख सकते हैं। और अभी जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है अराउंड 385 के आसपास, और इसका जो Q4 का जो रिजल्ट था वो भी काफ़ी बेहतरीन था, इसने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट ग्रोथ भी दिखाया है। अब बात करते हैं कि आज हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है। उतना ही नहीं, ये जो कंपनी है ब्रोकिंग इंडस्ट्री में भी उतरने वाली है, तो इसलिए जो मतलब इन्वेस्टर्स का जो मतलब यहाँ पर एक पॉइंट ऑफ व्यू वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। हो सकता है कि आगे आने वाले समय में ये काफ़ी बेहतरीन रिटर्न्स दे। और एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of ascending triangle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि इसका ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 385 के आसपास एंड आज जो इसने हाई लगाया है ऑलमोस्ट 385 का ही लगाया है। तो ये बहुत ही क्लोज ट्रेड कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई के पास। तो इस स्टॉक पर भी नज़र बना के रखिएगा।
बात करते हैं लेवल्स की, तो अगर ये स्टॉक 385 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है three sixty five rupees closing basis पर। जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है, तो ऐसे केसेस में क्या होता है, स्टॉक के पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मेरे पास जियो फाइनेंशियल के हंड्रेड शेयर है, स्टॉक जो है वो टेन परसेंट का मूव दिखाता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वान्टिटी बुक करूँ या टेन क्वान्टिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं इसका लास्ट स्टॉक, और ये है SKIPPER का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। एक सिंपल सा पोल एंड फ्लैग पैटर्न। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of pole and flag pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 360 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है three hundred fifteen rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 400 का एंड इसके बाद जो स्टॉक है वो अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.